अगर आप natural gas में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहाँ पर बाइंग करे, कहाँ पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं anil आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूँ। आज तारीख है 8-Apr-2023, time हो रहा है शाम के छः बज के बत्तीस मिनट और आज दिन है Saturday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी natural gas की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे natural gas की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है अप्रैल का। natural gas जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग एक सौ उनहत्तर रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है दो सौ छियालीस रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है एक सौ पैंसठ रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव, इन सारी बातों का असर natural gas के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट एक सौ बासठ रुपये, दूसरा सपोर्ट एक सौ पैंतीस रुपये और तीसरा सपोर्ट वन हंड्रेड टेन रुपीज़ के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। पहला रेजिस्टेंस एक सौ छियासी रुपये, दूसरा रेजिस्टेंस दो सौ एक रुपया और तीसरा रेजिस्टेंस दो सौ इक्कीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है।
तो करना क्या चाहिए आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय हैं उनके लिए सलाह रहेगी, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क सात रुपये और रिवॉर्ड सेवनटीन रुपीज़ के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस एक सौ उनहत्तर रुपये से सात रुपये नीचे यानी वन हंड्रेड सिक्सटी टू रुपीज़ के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा एक सौ छियासी रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा टू हंड्रेड वन रुपीज़ और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा एक सौ बासठ रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी एक सौ बासठ रुपये के आसपास एवरेज करे। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत ज़रूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क सत्रह रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड सात के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस एक सौ उनहत्तर रुपये से सत्रह रुपये ऊपर यानी एक सौ छियासी रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा एक सौ बासठ रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा वन हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा एक सौ छियासी रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी एक सौ छियासी रुपये के आसपास एवरेज करे। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप दो सौ एक रुपया के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत ज़रूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। बाय ऑन डिप्स करके चले, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में बाय साइड टारगेट एक सौ छियासी रुपये और दो सौ एक रुपया और टू हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ के आसपास देखने को मिलेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर लें, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखें और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे।
अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करें, उसके बाद ही ट्रेडिंग करें। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।